सोनपुर नाम का एक बड़ा सा गाव हुआ करता था जहां अधिकतर खेती बाड़ी करने वाले किसान रहा करते थे। वहीं, गाव के पास ही घने जंगलों के बीच पीपल के पेर में एक भूत रहा करता था। भूत दिन भर तो गायब रहता, लेकिन रात होते ही वह गाव व होते ही गाव में सननाटा फैल जाता और रात को कोई भी घर से बाहर नहीं निकला करता था। एक बार भूत से परेशान गाव के लोगों ने एक बहुत बड़े साधू को गाव में बुलाया और उनसे अपनी समस्या का निदान करने के लिए गुजारिश की। गाव वाले स साधू को उस पेड के पास ले जाते हैं, जहां भूत का वास होता है। साधू अपने जप और तप से भूत को काबू करने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वह उसके हाथ नहीं आता। अंत में साधू भूत पर काबू पाने की युप्ति निकाल लेता है और सब गाव वा रात को जब भूत पेर से निकल कर गाव में प्रवेश करता है तो किसान हाथों में मशाल लिए चारों और उजाला कर देते हैं. रोशनी को देखकर भूत दर जाता है और वापस पेर की और भाग जाता है. वही गाव वाले भी उसके पीछे-पीछे पेर के पास पहुंच जा कहानी से सीख समस्या चाहे कैसी भी हो, अगर बुद्धी का प्रयोग किया जाए तो उससे निजात पाया जा सकता है.